जिस जीवटता के लिए इंदोर शहर पहचाना जाता है, वो एक बार फिर देखने को मिला है। कौरोना के मामले और संसादनों की कमी की स्थिती के बीच अब शहर के समाज सेवी और दानदाताओं ने प्रसाशन की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाए। देखिए ये खास रिपोर्ट। के लिए एक करोर से जादा का फ़ण्ड देने की घोशना की। इस दोरान केबिनेत मंत्री ने इंदॉर के जजबे को सलाम किया। मैं मद्धिपर्देश सहकार की और से हमारे इंदवर के विश्वास को, इंदवर के जजवे को, इंदवर के इस सोच को और इंदवर वो सब कर सकता है, जो कोई नहीं कर सकता है। इंदवर का प्रभाव इंदवर नहीं मद्धिपर्देश में और राश में पड़ता है। और अभी यह लवाई लंबी चलेगा। सरकार पूरी बचन बद्ध है, कटी बद्ध है कि हम इंदवर ने पूरे मद्धिपर्देश के भाई और भेहनों की, हम इस संकड में उनकी स्वास की सेवाएं, सुचार रूप से देप आएं और उससे बड़ा इनोंने जो क्या है, इस संकर में बाकि में मद्ध देश के मुद्कुमंति के तरफ से और देश के पिलहान मंति जी तरफ से, सासन पर सासन के और से, पूरे हमाद जो एक उद्ध्योग पती, तरून भी हैं और हमारे अनुभव भी हैं, सारी समाच सेवी को, मैं बाकि में तहे दिल से, मैं तो आपके माध्यम से, इंद्वार के समच सेवियों से, समच वर्ग से यही अनुद्ध कर रहा हूं, आएं, और ये राधा स्वामी सच्छंग, जो जब जाओ, तो एक इस्वर की विश्वास की वर्सा होती है, भगवान दिखते हैं, उस पवित्र भूमें पार, जो 600 कोवीट का, कोवीट, जो सेंटर बनने जा रहा है, उसको हम कोशीज करेंगे, कि 10 सेयार तब, आगे बढ़ाएं, और मुझे पूरा विश्वास है, इन दोर कोशीज करेंगा, प्रयाज करेंगा, दस का उससे बढ़के भी, हम उसमें सबलता पाएंगे, क्रेडा यूथ विंग के सुमित मंत्री के मुताबेक हम जनता की मदद के लिए आगे आएं हैं, और कई व्यवस्थाएं की हैं, ये एक हमारी क्रेडाई संस्ता है, जिसने हमारे पूरे इंदोर के बिल्डर समूह को साथ में लेकर, एक अच्छा फंड बनाके, हमने 25 मशीन दस लीटर वाली ऑक्सिजन कॉंसेंट्रेटर वाली वो डोनेट करी है, कलेक्टर साब के अंडर में ताकि उसको सदुपियोग रादा स्वामी सत्संग में जो हस्पिटल का पूरा अरेंजमेंट हो रहा है, वहाँ पे वो काम आ जाए, सेकेंड ली हमने एक शव वहान डोन पानी की, MY होस्पिटल पे प्रती दिन के लिए कल से स्टार्ट करी है, जिसमें जिन लोगों को पानी की तकलिफ पढ़ रही है, उनको पानी के लिए मिनरल वाटर वहाँ पे अवेलेवल हो जाए, फ्री आफ कॉस्ट में, इसके बाद हमने कई ऐसे नीडी लोग जो की अंत पानी की, इसके साथ हमारे गृप के कई सदस्यों ने मिलकर, एक कोड़ पंदरा लाख रूपे का जो प्लांट इंस्टॉल हो रहा है, आपके यह रादा सौमे सथांग पर, वहां पे उसका भी पूरा फंड इखटा करके, और भी कही लोगों मिलकर, हमारे साथ हमारे जित् अगर सद उप्योग हो, तो हम उसके लिए और फंड जुटाने के लिए तयार है, पिछली बार जब लोगडाउन का समय था, तो प्रवासी मजदूरों के लिए हमने 45 दिन तक न्यू योप सिटी के बाहर करीबन 5 लाख लोगों को भोजन कराया था, और उन लोगों को समय जब कोई ढबे, कोई सुविदा उपलब नहीं थी, तब हमारी पहल स्टार्ट करके 45 दिन तक कंटिनियूस किचन 24 गंटे हमने चलाया और तकरीबन 5 लाख लोगों को भोजन उपलब्द कराया था, और आज भी हमारी संस्ता तत्पर है, जब भी नीड होगी, जितनी नीड होगी, हम अब उपलब्द कराया है, देखा जाए तो इंदौर जिसे जीवटता के लिए पहचाना जाता है, वह एक बार फिर सार तक होता है, नजर आया है, ब्यूरो रिपोर्ट, MP न्यूज उंदौर